जाहिद तीन बच्च के 32 मिनिट पे जम्मू से कश्मीर की तरफ कॉन्वाई निकला सियार पीफ का 2500 जवानों का कॉन्वाई जो की जनरल ही होता नहीं एक हजार कॉन्वाई में होते सबसे में क्या है ना बहुत गुस्से में हूँ लेकिन इतना कंट्रोल करके कोशिश ही कर रहा हूं अगर मेरे सामने सम्विदान का मैं हमेशा उसे कहता हूं कि सम्विदान का सम अंदर से वो पील है ना इन जैसे हरामी घदार आ जाना बीच में हाथ रखके फाड़ दूं सालों को अभी वो पीलेंगे लेकिन लेकिन सिर्फ गुस्सा गानी है बहुत लेकिन बात करना है ना और बात क्या है सबसे पहले क्या हुआ यह समझ लो जितने त्योहार मना रहे आज वो 44 वहां पर शहीद हुए तो क्या है इंसिडेंट समझू पहले इंसिडेंट की बात करना पड़ेगी उसके बात करना पड़ेगी question के वा나 सवाल क्या है कि हुआ क्यों हूआ खामिया हर चीज़ार जब तक सवाल नहीं उठेंग उसका जवाब नही आएगा थे साथ क कि जो कश्मीर आ रहे हैं है किसके लिए आ रहा है इनी सालों की सुरक्षा के लिए मतलब है कश्मीरियों की बात कितना सम्झाएंगे और पचास भार तो में वीडियो कर चुका है मूल के मत बहको, मत बहको अब बात यह है कि हहां से आ रहे हैं 2500 से ज्यादा जब अवंती पुरा पहुशता है, जो की सेक्टर है फिलवामा में, जो यहाँ पर पढ़ता है, वहाँ पर आकर एक Scorpio की बात करें, जो अबी तक जितनी मेरी बात हो हां, जिन लोगों से वहाँ पर हो, यह उनसे कंसर्ण जो लोग है, इनसे बात हो, पड़ेगा कि यह इतनी बड़ी ब्रीच कैसे हुई that's a bigger question और अगर वो हुए नामर्दिगी आभे किस काइप की घार क्या है नामर्दिगी क्या है तुमारी काड़ में तुमारी दमना अंदर गूदा है तुम में अभे वार जोन होती ही तो बात अलगती बे तुम बहुत यह कहां पर हुआ है यह सबसे बड़ा question वो ठीक है that's okay that's a part different but कैसे इतनी बड़ी 76th Battalion जो है 76th Battalion की गाली से ठोका उसके पड़ी बहुत सारे सवाल बहुत सारा गुस्सा but we love to go step by step. Concern यह दोस्ता कि इंदुस्तानी की तौर पर एक बावता है यह safe route है वहां पर improvise explosive device जो ID कैसे place की गई है पहली बात यह दूसरी चीज़ यह कि 350 यह 400 किलो का जो explosive है वह आया कैसे और तीसरा पाभे घद्दार तो हैं यह terrorist यह साले बढ़ुए है सबसे बढ़ी चीज़ इनके चाचा के लॉंडे हारामी है कौन इस देश में जिनने कॉन्वाइ निकलने की information दी समझ में आता है को मैं क्या है यह जब वहां से 2005 जबकी safe route ही है चम्मू से जब गाडिया निकलती है पहली बात इतना लंबा convoy है इसकी ठीक है information पास हुई है वो बैट के ताक्त में बैठे 350 kg explosive खरीदने का कहां से पैसा आ गया इन भूके नंगे लोगों को support कॉन कर रहा है कहां से किस लेविल पर यह trace करना पड़ेगा का पित्ता कर हम लोग एक बारता ही है जितने लोग बैठ के सुन रहे है अपने आपने एक बास सोचना है दोस्त मैं लिंक डालूँगा यहां क्लिकि मैं शायद मुहें लगता है कि मैं वो उत्यूस तका आपने साथ शेयर नीं एक्र सकता ह otras उंकी माओ को उंकी बेहनों खुता पेस पा है उनकी बेटीयों को उनकी बीवियों को लाशे नहीं है यार, चीथने है इतने तरे से, क्या दोगे उनके घरवालों को, उनके घरवालों को मिलेगा क्या, यह सोचा है, सबसे बढ़ी कि इसका जिम्मेदार, मैं बोलता हूँ बोश, अब बहुत, अब पॉलिटिकल पार्टीज वाले गलब कंसन है, इस पे भी राज निती मत करना वे, इस पे भी राजिनीती मत करना, यह बहुत बढ़ा कंसन है, एक इससे बढ़ा कंसन यह है, डिबेट चालू हो जाएंगे, उस पे माग, साले सब आके ना, मैं शलिय बोल रहा हूँ, सल्यूशन चाहिए, सल्यूशन क्या है, आप और सबसे बढ़ी जिम्मेदारी है, भारत की सुरक्षा करने की वो निभा रहे है, बताओ, तीन दिन से रास्ते बरफ, ती वहां से हिलनी पारात आदमी, सबसे बढ़ा यह सवाल है, उनकी सुरक्षा की सिम्मेदारी कौन लेगा, जिन माओं ने, जिन बहनों ने अपने बच्चों को बेजा है, पोज मैं, CRP आपने बेजा है, आज बहु सेंटर रिजर्फ प्रोडेक्शन फोर से, आपको बता है, पर उनका प्रोडेशन के क्या बहे है, और जिम्मेदारी लेगा है, कौन, सुलूशन, सुजाव या जो भी आप समझ जो एक हिंदोस्तानी की तोर पर यार, यह बता करते हैं, उनको एयर सपोर्ट दिया जाता है, यहां पर एयर सपोर्ट क्यों नहीं दिया जा सकता है, सुलूशन के अगर हम बात करें, कब तक मरवाते रहेंगे, और कुछ लोग ऐसे भी होंगे, बुलेंगे हमारी सरकार ने या किसी की भी बात करें चाहिए, उपोजिशन मेरे जानने वाला है, मैं अगर हमालो मेरा ने परिवार का कोई किया है, आप दोगे मेरे घर का भाई, मेरा बेटा दे सकते हो, मेरा भाई दे सकते हो, मेरा पती दे सकते हो, दोगे आप, आप 3-5-10 लाग रुपे में आप शाहदत खरिते हैं इस देश में, आप यह गईग याद डिजर दाए एर कवर होना चाहिए वाई टू चॉपर्स के नॉट प्लडी वाच एवरीटिंग पहली बात एर कवर दूसरी बात यह वताओ आप जो आईडी सहां हो रही है वाई नॉट एंटी माईश वाई नॉट एंटी आईटी इस चैन बी यूज ऑन दे ट्रैक्स क्यों पाइलेट आगे चार गारिया नहीं जा सकती है अगर मोबाइल से मोबाइल से माल लीजे मोबाइल ट्रिगर से यूज हुआ है वाई कांट भी यह ब्लडी जैमर मंत्री जी जाएंगे तो उनकी गारी के आगे जैमर लगेगा पीछे लगेगा आएम नोट अगेस मिन कर एक सोलीशन निखा सकती है आपको अपने आप से भी कभी पुछेगा लड़के के बंदे लड़के ठीक है एक नियम बना दो ना एक शहीद हो तो जो उस विभाग का इंचार्ज था उसका लॉंडा भेजो आपको होज में तब समझ में आएगा आपको जिसके घर में शह दूसरी बात भगवती की समद भुले नाथ कि आज जिनने करवाइं अगर मेरे साम्ने और मैं कहीं घर उपरवाले चाहा मैं इसके लिए कानून मी आथ मे लेने तयार हूं अगर जिनने करवाएं मुझे अगर पता चलो अगर मेरी एक बढ़े पूबा तोई नहीं आगर मै तेरा मेंटर क्या है? वाट इस अप्लडी सुलिशन अप्टेस? कॉर बड़े सवाल पे आजाए? कहां गाए वो हिंदू मुस्लिम को लडाने वाले? कहां गाए? कहां गाए गैंग? कहां गाए वो हिंवन राइट्स वाले? अब नहीं तुमको बुरो लग रहा है टेर्रिस्ट मरता है तो अभी तक अंजोलन चालू हो जाते तुमारे ना? अब कहां गाए बे? छपगाए हो गाए बुसंड में? हां? क्या हुआ अब? अब हिमन राइट्स मस्लिजर का कॉनसर राइट है? मतलब हम इंतधार किस बात का कर रहे हूँ आप? हां, तो जोगी सेलिब्रिटी नहीं मरा अभी तक तुमारा कोई अभी तक तुमारा कोई नेता नहीं मरा ना बड़ा वाला? इसलिए और मरता भी नेता को क्या कहीं वो इस पाटी का था? अब यार समझ में नहीं आता है, एक बार हर चीज में पॉलिटीकल, एक सबसे बड़ी कंसन ये है एक बार मर्दानगी दिखाओ बे, एक बार अंदर से अखर थोड़ा सा भी गूदा है ना इखटे होके दिखाओ, ये जो है ना चल रहा है तुम लोग का, यहां प्रस बुराई करेंगे, इसका इसका है अभी आप खामिया निकालने शुरू है, खामिया ठीक है, सबको बताए वे क्या के खामिया हुई है सुलीशन क्या है, सुलीशन बे बात करिए, उसकी एदम 24 से 48 घंटे रुख जाओ जाओ या आप, फिर देगे ना, सब चैनल पे आएंगे वो, इसकी बात करेंगे, इसकी बात करेंगे, शहीदों का ग्या बास, मैं बोलता हूँ इस पूरे देश को इस बार सीधे बाइकोट कर देना चाहिए, अगर इसका जवाब नहीं दिया गया तो एक मेंट, सर्जिंगा लिस्टाइब, अरे शेडियूल बना रोज सुपेजा आव नो ठोगो, आप नामर्दी की पोच की दिखा रहो है, इसका मतलब यह है, हिंदोस्तानी पोच को पॉलिटिकल इविल की ज़रूरत है, आप पॉलिटिकल इविल, पूरी सभी पार्टीज आप किस प्रक्रिया से करते हैं, मुझे पतानी इस देश में तो, जो है ना सुप्रीम कोड खोल जाता है, कई टर्रिस्टों के लिए रात को जब सुप्रीम कोड से यह ऐसे कुछ लायर होंगे, जो टर्रिस की पास ही रुकवाना होगा, तो सीधे रात को भी सुप्रीम जो, बहुत सारे लॉयर मिलीगे लिए इस देश में, कहांगे भी वो लॉयर अब सब, आउ इखटे जड़ा, इनके यूमन राइप्स के लिए लड़ो, तम आनूगा कि तुम, अभे अवे अवसल बाप की अलाद हो ना, सब को चैलेंग देता हूं, अगर तुम अपने बा आपको चुने के आने का कोई हक री है, चाहे वो कोई भी पाथी हो, एक और ना, देश्षत से चलता ये सावे ना, वो साले हमारे दिलों में, हमारी फोर्सेस के दिलों में डर पैधा कर रहे हैं, हमारे ज़िए आप बैक फूट पर आने बोलता हो, एक सब से पढ़िया सॉ हमारो सालों की, लोग कहते ना, आपे मैंने बहुत कंट्रोल किया इसने मम, बहुत कंट्रोल करके, लेकिन सच्चा ही है दोस्त, बहुत हमने देगा हिंदोस्तान ना, बहुत बले बेड़े डॉन मनते हैं नहीं रॉंडे, नौर्थ में गोलिया चलाएंगे हावा में, तु हमला करवाने में मदद करते हैं और यह कभी हिंदोस्तान के सगे होंगे, इस चीज का साला कोई सोल्यूशन नहीं है, इन पॉर्मर्स को ठाव चाहे हिंदोस्तान के किसी भी कौने में हो, चाहे पाकिस्तान में हो, जहां यह हमला हुए है ला, उसी जगहे खड़ा करके इंक अध्या करवाने में हो, पुर्मर्स को ठावा में हो, ताव तक चलाओ सालों की चपतागे की नसना पछे, तो नहीं है यह हमाच तुने संबेदारी, जैक्षे महममा ते सिम्मेदारी ली ली तू काहापुरा का तुच्चे हैं तू काहापुरा का गुंड़ा थाना भे तुम्हारे आका और तू सुन्वे काकापुरा का तू बहुत श्री नगर का तू गुंडा तू साले जैसे मौम्मद का बॉस बनगे तू ने करवा इसम्मेदारी ले रहे ना ताकी सब की छोड़ बे अब तेरी जहां जितनी कूबत जहां छुप सकता ना सबसे पहले तू ठ इसमार्कार की रक्षा मंत्राला है और सब के ऊपर अब ये बात लिगों से बाफ़ सभाट सब आता गे है मैं जब लोगां से बात कर दाऊ ना कम सब मेरे पर्स्नल नमबर मेरे बढ़ी सकता है बनीवाद है बहुत कम में यूज करता हूं उस पर अभी के हाथ कम से कम 300-400 मैसेज है जो लोग दीपा के बागी है यहां पर वो पुनीद करके रलका है संजीव है रिच्छा है इन सब के बाद मैसे उसमें कोई भी एक मैसेज यह मैसेज है रिच्पेक्टर शीफुची सर आप सेना में रहें इतना बड़ा सुनिया सबसे पहली चीदा है और नेवर बीन लिंदियामी मैं सेना में नी रहा हूं मैं समर्दक रहा हूं और मैं हमेशा रहूंगा बगेर वर्दी के अलावा जो मेरी अकाद मोगरता कि इतना बड़ा पार्नामा बेना किसी सपोर्ट के हमारे देश में नहीं हो सकता है इस देश के युअ की आपसे यही मांगे कि हमारी आवाज आप ही बन सकते हैं इसके जाच हुए कितनी मात्रा में बें स्पोटक कैसे आया information कैसे भी कूई है या आप जानते है कौन-बुभान किस तरीके में आप army में रहे बहुने किस तरीके से information दे जा सकती है और क्या कर सकता है इस चीज को जा चुए पूरा देश को ये करना है पूरे देश में गुस्सा कम हमावल है हमारी गवर्मेंट और आप जैसे कुछ लोग मैं कुछ नहीं यार बट हमें यह बात रखने जी अगर मैं आवाज हूँ मैं हक से यह आवाज रखूंगा ऐसे हजारों बच्चे पता है तुमको आज ना बात सब भूल दाओ वे एक बार मर्द बनने का मौका में लाए वे जो तोड़ों साली चूडिया नामर्दगी पूरे देश की हर पॉलिटिकल पार्टी एक ऐसा अचेंडा लाओ मिलके दोस अगर तुम में एक भी अपने बाप का खून है ना एक वह इलाने कि जिस देश में अगर तुम पैदा हुए और उस देश के अगर तुम बट रही यह मारो इनके इंपॉर्मर्स उठाओ जब तक इनके दिल में दैशन नहीं होगी साले कोचली सुदनने वाला उठाओ पॉलिक में खड़ा करो मारो सालों को गोली तब ही सम्दिवाएगा झालों कोचली सुदने शप्रवाएगा